हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं Realme के सबसे बेस्ट फ़ोन जो पंद्रह हज़ार के आसपास आप परचेज कर पाएंगे। साथ ही इस फ़ोन के प्रो और कॉन्स आप लोगों को बताऊंगा, जिससे आपको फ़ोन परचेज करने में कोई परेशानी ना हो। इस वीडियो में बेस्ट क्वालिटी का डिस्प्ले, फोटोग्राफी के लिए ज़बरदस्त कैमरा और गेमिंग के लिए एक अच्छा प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। तो चलिए जानते हैं कौन से स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार के रेंज में। उससे पहले technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। पहला फ़ोन है Realme 9 5G, जिसकी प्राइस है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ। और दोस्तों यह फ़ोन आता है six point six inch full H D I P S display और अप टू सिक्स हंड्रेड nits की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। और डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए पेंडा ग्लास का सपोर्ट मिलता है। देखा जाए तो डिस्प्ले अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है और इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। यदि आप वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन हैं तो बैक कैमरे से 4K और फ्रंट कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फोन में का 5G चिपसेट लगा हुआ है। यह प्रोसेसर गेमिंग के लिए बेस्ट है। आप हाई गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं और 5G के पाँच बैंड के साथ आता है। फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी और इसी को चार्ज करने के लिए थर्टी वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करते हैं तो 5G का चिपसेट लगा हुआ है जो बहुत पावरफुल चिपसेट दिया गया है और साथ ही इस फ़ोन में डिस्प्ले और डिज़ाइन बहुत अच्छे से मिल जाता है। इस फ़ोन का बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। इस फ़ोन में तीन चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है प्रोसेसर, दूसरा है डिस्प्ले और डिज़ाइन, तीसरा है बैटरी। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसका कैमरा लो लाइट में बहुत अच्छे से वर्क नहीं कर पाता है और 5G के सिर्फ पाँच बैंड दिए गए हैं। Technology smartphone चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी Technology Smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। यदि कोई आपकी रिक्वायरमेंट हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, हम पूरी तरह उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगला फ़ोन है Realme 8, जिसकी प्राइस है पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, फोर जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। और हाँ दोस्तों, यह फ़ोन थोड़ा पुराना ज़रूर है लेकिन यह एक ऑलराउंडर फ़ोन है। इसमें डिस्प्ले, बैटरी और कैमरा सब कुछ बहुत बेस्ट दिया गया है। और दोस्तों यह आता है six point six inch full H D plus super AMOLED display के साथ आता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी दिया गया है। एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिलता है। बैक साइड में क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का मिलता है। इस कैमरे से इमेजेस बहुत बेस्ट आते हैं। बैक कैमरे से 4K और फ्रंट कैमरे से एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव का चिपसेट लगा हुआ है। इस फोन में गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छे से मिल जाती है। इस फोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और बॉक्स के अंदर थर्टी वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है।
अब इस फ़ोन की प्रोज की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले बहुत अच्छा मिल जाता है, क्योंकि इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज हुआ है और इसका कैमरा काफ़ी अच्छा मिल जाता है। इसका परफॉर्मेंस बहुत बेस्ट है। इस फ़ोन में चार चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है कैमरा, तीसरा है प्रोसेसर और चौथा है बैटरी। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें कोई हाई रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया। अगला फ़ोन है रियलमी नार्जो 50, जिसकी प्राइस है पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, 6GB ram और one twenty eight G B internal storage के साथ। दोस्तों इसमें six point six inch full H D plus I P S display दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास मिलता है। 120 twenty hertz refresh rate up to 600 nits की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है। डिस्प्ले आपको अच्छा मिल जाता है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा आपको मिल जाता है। फ्रंट और बैक कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी सिक्स का चिपसेट लगा हुआ है। इस फोन में गेमिंग अच्छे से कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी आपको मिल जाता है और इसी को चार्ज करने के लिए बॉक्स के अंदर 33 वाट का चार्जर दिया गया है। अब इस फोन के प्रोज की बात करते हैं तो इसमें अच्छा डिस्प्ले मिल जाता है। डे लाइट में कैमरा बहुत अच्छे से वर्क करता है। इस फोन का बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। इस फोन में तीन चीज़ें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला है डिस्प्ले, दूसरा है कैमरा और तीसरा है बैटरी। इस फोन के कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें जो डेप्थ सेंसर दिया गया है या एक हिसाब से यूजलेस है या किसी काम का नहीं है। अभी हमने रियलमी के बेस्ट स्मार्टफोन के बारे में आप लोगों को बताया। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। और कोई रिक्वायरमेंट हो तो आप ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा, हम उसको पूरी तरह सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।